जय हिंद प्यारे दोस्तों, सभी को राम राम। आप सभी का हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश जेबीटी टेट 2023 के बारे में। तो मैं आपको बता दूं, ये जो हमारा आज का सेशन है इसमें हम साइकोलॉजी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो मुझे पूरी उम्मीद है आप इस वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बन रहेंगे। तो चलिए प्यारे दोस्तों, माँ सरस्वती का नाम लेकर इस मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो को स्टार्ट किया जाए। जय माँ सरस्वती। पहला क्वेश्चन कौन सा है? फ्राइड के अनुसार मूल मानव प्रेरणा क्या है? अब देखिए दोस्तों, एक मनोवैज्ञानिक थे सिगमंड फ्रायड, उन्होंने क्या कहा था, जो मनुष्य है उसकी मूल प्रेरणा कौन सी है? आक्रमण और लिंग। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ऑप्शन जो हमारा डी है, ए और वी दोनों, ये बिल्कुल ही सही रहेंगे। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू है, क्या पूछा जा रहा है? मंगोलियन में आमतौर पर 46 गुणसूत्र की जगह कितने गुणसूत्र होते हैं? मैं आपको बता दूं, जो नॉर्मल ह्यूमन है उसमें दोस्तों 46 गुणसूत्र होते हैं, लेकिन अगर बात हो रही हो मंगोलियन की तो यहाँ पे इनमें जो गुणसूत्र है 47 होते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करेंगे, आर्मी अल्फा और आर्मी बीटा किस प्रकार के प्रशिक्षण है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो आर्मी अल्फा और आर्मी बीटा है एक तरह के इंटेलिजेंस के टेस्ट है, ठीक है। जब भी हमने किसी भी इंसान की इंटेलिजेंस को टेस्ट करना हो तो हम ये जो हमारे अल्फा, आर्मी अल्फा और आर्मी बीटा वाले परीक्षण है इनका यूज करते हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए दोस्तों, हर एक जगह बुद्धि परीक्षण लिखा गया है, लेकिन किस तरह के बुद्धि परीक्षण के ये टेस्ट है तो मैं आपको बता दूं, देखिए जब हम बात करेंगे एक की तो उसका इंटेलिजेंस टेस्ट हो जाएगा, दो की बात करेंगे तो उसका भी इंटेलिजेंस टेस्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर बात होगी दो से ज़्यादा, जहां पे हम बात करेंगे एक ग्रुप की, जहां पे भी किसी भी ग्रुप का इकट्ठा जो इंटेलिजेंस का टेस्ट करना हो वहां पे कौन-कौन से प्रशिक्षणों को यूज किया जाता है? आर्मी अल्फा और army beta. Right answer will be option B. आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर है, डैश के अनुसार मानसिक योग्यताएं बताई हैं जो बुद्धि में सम्मिलित है। तो देखिए दोस्तों, ऐसा कौन सा मनोवैज्ञानिक है जिसने ऐसी सात आधारभूत मानसिक योग्यताएं बताई हैं जो कि हमारी बुद्धि में सम्मिलित है? Right answer will be option A. आगे क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करेंगे, वास्तविक स्मृति में याद किया जाता है। तो देखिए दोस्तों, जो हमारी वास्तविक स्मृति है उसमें किस तरीके से याद किया जाता है, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा क्रमबद्धता से, एक सिस्टमेटिक वे से यहाँ पे चीज़ों को याद किया जाता है। आगे दोस्तों डब्ल्यू I S C द्वारा बुद्धि का मापन किया जाता है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक प्रशिक्षण है डब्ल्यू I S C, इसके द्वारा कि, किन की जो बुद्धि है उनका मापन किया जाता है? राइट आंसर will be बालकों की, जो चिल्ड्रन है उनकी बुद्धि का ही मापन किया जाता है। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर हम सेवन की बात करेंगे, डैश ने सामाजिक संघर्ष के समाधान के आधार पर व्यक्तित्व विकास की अवस्थाओं का वर्गीकरण किया था। Right answer will be Erik Erikson. दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया था जो एरिक्सन है उतने उसने कितनी स्टेजेस बताई है हमारी एट। ये जो स्टेजेस है कौन कौन सी और कौन कौन सी एज में होती है, यहाँ पे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। क्योंकि देखिए दोस्तों अभी मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स करवा रहा हूँ, तो यहाँ पे जो चीज़ें इतनी इतने डिटेल से एक्सप्लेन नहीं की जाती। तो देखिए दोस्तों ये जो चीज़ें हैं वो मैं आपके टॉपिक वाइज कवर करवाऊंगा ताकि आपके जो टॉपिक है वो क्लियर हो सके। तो आपने हमारे चैनल के साथ बने रहना है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपके माइंड में कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, तो आप हमें डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का नेम वही है जो कि हमारे चैनल का नेम है, HP EXAMS WITH JERRY। मैं फर्स्ट कमेंट में ही पिन कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर एट की बात करेंगे, पुनः प्राप्ति में समाहित एक प्रक्रिया है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है पुनः प्राप्ति की, जो किसकी एक प्रक्रिया है, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है जो जो हमारी पुनः प्राप्ति है जो कौन सी चीज की एक प्रक्रिया है। राइट आंसर will be स्मृति, जिसको कि हम मेमोरी कहते हैं। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करेंगे, सूचना प्रक्रमण के लिए के लिए कुछ सूचनाओं को चयन चयनित कर अन्य को परिधि के परिधि के में धकेलने को प्रक्रिया है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, सूचना प्रक्रमण के लिए कुछ सूचनाओं को चयनित कर अन्य को परिधि में धकेलने की जो प्रक्रिया है उसको क्या कहते हैं। Right answer will be attention, जिसको कि हम अवधान कहते हैं। अब देखिए दोस्तों अवधान का विस्तार है, ये जो हमारी अटेंशन है इसका विस्तार क्या है, तो मैं आपको बता दूं इसका जो विस्तार है वो सीमित है। हम जो अटेंशन है एक सीमित सीमित क्षेत्र तक ही कर सकते हैं, सीमित समय के लिए ही कर सकते हैं। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन है, क्या पूछा जा रहा है, सशक्त अभिप्रेरणा अभिप्रेरणा सीखने पर प्रभावशाली घटक है। इसमें बालक, अब देखिए दोस्तों सशक्त अभिप्रेरणा, ठीक है, यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, पावरफुल मोटिवेशन। अब जब भी हम कोई काम करते हैं हमारे माइंड में कहीं ना कहीं एक मोटिवेशन होती है। मोटिवेशन से हमारा क्या अभिप्राय है, जैसे एक जो एम है वो हम अपने माइंड में लेके चले हैं तो वो जो एम है वही हमें मोटिवेशन देता है। अगर बच्चों की जो मोटिवेशन है पावरफुल हो तो उससे क्या होता है, बच्चा जो है वो जल्दी सीखता है। Option number D will be right, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आपने चीज़ों को अच्छे से समझना है। आगे दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये किसने कहा सामाजिक विकास का अर्थ सामाजिक संबंधों में परिपक्वता प्राप्त करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या चीज़ बताई जा रही है, ये किसने कहा था सामाजिक विकास का जो अर्थ है वो समाज के संबंधों में परिपक्वता प्राप्त करना है। Right answer will be Hurlock. Question number thirteen की बात करेंगे, शारीरिक विकास का क्षेत्र है। अब देखिए दोस्तों जो हमारी फिजिकल डेवलपमेंट है उसमें कौन कौन सी चीज़ें आती है, पहले भी हमने इन चीज़ों को डिस्कस करा है। देखिए हमारे स्नायु मंडल का विकास होता है, मांसपेशियों में वृद्धि होती है, जो हमारी अंतःस्रावी ग्रंथि है उनमें ही वृद्धि होती है। राइट आंसर will be उपरोक्त सभी। आगे दोस्तों डोल्टन पद्धति के प्रतिपादक कौन है, ठीक है? Who is the father of Dalton method. Question most important है। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है वो बिल्कुल ही सही रहेगा और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपने अपने माइंड में रखना है। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15 है, ये किसने कहा शिक्षा की प्रक्रिया पूर्णतः मनोविज्ञान की कृपा पर निर्भर है। यहाँ पे आपने स्टेटमेंट को समझना है किसके द्वारा ये चीज कही गई है कि जो हमारी साइकोलॉजी है उस, उसका जो रोल है वो एजुकेशन में इंपॉर्टेंट है। Right answer will be B N Jha, जो हमारा ऑप्शन बी है वो बिल्कुल ही सही रहेगा। आगे दोस्तों क्या पूछा गया है, बेअवस्था जिसमें काम ऊर्जा साथी समूह के साथ सामाजिक संबंध विकसित करने में निर्देशित होती है। तो दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल ही सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 17 की अगर हम बात करें, व्यक्तिगत मानकों के आधार पर नैतिकता का निर्धारण किया जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, उत्तर और जो हमारे पारस, पारस्परिक स्तर की वो है हमारी नैतिकता है उसका निर्धारण किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करेंगे, सबसे अंत में विकसित होने वाला व्यक्तित्व का भाग कौन सा है? Right answer will be super ego. आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19 है, एक विषय पर विविध विचार उत्पन्न करने की जो क्षमता है उसको हम क्या कहते हैं? क्रिएटिविटी। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या चीज पूछी जा रही है, अगर हमारा माइंड क्रिएटिव है तो अगर हमें एक चीज दी जाती है तो हम उस चीज के अलग-अलग जो पहलू है वो निकाल सकते हैं। तो यही चीज यहाँ पे पूछी गई है। आगे दोस्तों 9 वर्षीय विद्यार्थी जिसकी जो मानसिक आयु है वो 6 वर्ष है, उसकी जो बुद्धि लब्धि है कितनी होगी? तो दोस्तों यहाँ पे हमने क्या निकालना है, आईक्यू लेवल निकालना है। अब मैंने आपको क्या बताया था, आईक्यू आईक्यू लेवल निकालने का फॉर्मूला है क्या है, M A means mental age upon C A means chronological age multiply by hundred. ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे मानसिक आयु कितनी दी गई आपने समझना है। मानसिक आयु यहाँ पे दी गई है 6 वर्ष और उसकी जो एक्चुअल एज है, क्रोमिकल एज है वो कितनी है, 8 वर्ष। इसको हम 100 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है दोस्तों, 100 के साथ हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा हमारा, यहाँ पे ये चला गया 2 के साथ। ठीक है, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट। ठीक है दोस्तों, अभी यहाँ पे क्या आ गया हमारा, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा कितना आ गया हमारा 100। अब ये हमारे पास क्या बचा, three multiply by twenty five, twenty five, twenty five three ज़ा कितने होते हैं हमारे, seventy five. Right answer will be seventy five. तो मुझे उम्मीद है ये जो तरीका है आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, प्रारंभिक विद्यार्थियों के लिए एरिक्सन का मुख्य जो विकासात्मक कार्य है वो कौन सा है? तो देखिए दोस्तों एरिक्सन के अनुसार जो प्रा-, प्रारंभिक विद्यार्थी है, जो प्राइमरी लेवल के विद्यार्थी है, वो अपने ज्ञान और जो कौशलों का अर्जन है वो करते हैं। Right answer will be option number A. आगे दोस्तों एक विज्ञान के रूप में शिक्षा मनोविज्ञान बल देती है। अब देखिए दोस्तों एज ए साइंस जो एजुकेशनल साइकोलॉजी है वो किस चीज़ पे बल देती है? राइट आंसर will be मापन पर। तो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट ये जो चीज़ें आपने समझनी है। आगे दोस्तों क्या क्वेश्चन है, क्या पूछा जा रहा है, अनाथालयों में पलने वाले बालकों की कम बुद्धि लब्धि का मुख्य कारण क्या है? अब देखिए दोस्तों, ऐसे जो बच्चे हैं जो कि अनाथालयों में पलते हैं, उनका जो आईक्यू लेवल है वो थोड़ा कम ही रहता है। इसका रीज़न क्या है? राइट आंसर will be उनको जो वातावरण है वो वंचित ही मिलता है। उनको जो बिल्कुल प्रॉपर जो वातावरण है, प्रॉपर इन्वायरमेंट है स्टडीज़ के लिए, पर जो प्रॉपर इन्वायरमेंट है चीज़ों को सीखने के लिए, वो अच्छी तरह से नहीं मिल पाता। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, क्या पूछा जा रहा है? जनसंख्या में 130 से अधिक जो हमारा आईक्यू लेवल है कितने प्रतिशत व्यक्ति है? Right answer will be 2.2 percent. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने अपने माइंड में रखना है। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 25 की बात करेंगे। यहाँ पे क्या पूछा गया है? उद्दीपन प्रति, प्रतिस्थापन जो सिद्धांत है किसके द्वारा दिया गया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, right answer will be Pavlov. आगे दोस्तों मानसिक आयु का जो कॉन्सेप्ट है किसके द्वारा दिया गया है? कई बार मैंने आपको बताया, right answer will be Binet. अब देखिए यहाँ पे विने लिखा है और यहाँ पे विनेट लिखा गया है, आपने चीजों को समझा, ऑप्शन सी इज राइट. आगे दोस्तों बहुआयामी योग्यता है। अब बहुआयामी जो योग्यता है वो हमारी क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर रहेगा इंटेलिजेंस, बुद्धि। आगे क्वेश्चन नंबर 28 की बात करेंगे। आर्थिक स्मृति जिसको कि हम सिमेटिक मेमोरी, मेमोरी भी कहते हैं, मुख्यतः संबंधित है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों जो हमारी सिमेटिक मेमोरी है वो हमारी जनरल नॉलेज से रिलेटेड है। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 29 की बात करेंगे। डैश के अनुसार आत्म व्यक्तित्व का केंद्र बिंदु, जो आत्म व्यक्तित्व है वो इंसान का केंद्र बिंदु है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं राइट आंसर will be मानवतावाद। आगे दोस्तों विकास की प्रथम अवस्था है, राइट आंसर will be जन्म पूर्ण, जन, जन्म से पहले। अब देखिए दोस्तों जो बच्चा है उसका जो विकास है वो माता के पेट में ही होता रहा, जब वो शिशु होता है तो उसी समय उसका जो विकास है वो होता रहता है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों ये जो चीज़ें आपको समझ आई होंगी और आपने इन चीज़ों को जरूर नोट करना है। तो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।